इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका मोबाइल आपने हार्ड सेट किया हो या किसी तरह का कुछ भी किया हो और इस तरह से आपका सेट अगर मतलब लॉक हो गया है, इसको एफ आर पी लॉक बोलते हैं, तो और इसका पासवर्ड खो चुके हैं, तो इसको आप कैसे एक्टिवेट कीजिएगा इसी का तरीका मैं बताने वाला हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना डिवाइस को वाईफाई या वाईफाई अगर मोबाइल डाटा होगा तो ऑटोमेटिक एक्टिवेट होगा, अगर वाईफाई मोबाइल डाटा नहीं है इसमें या सिम इसमें नहीं डाला हुआ है, जैसे मेरे केस में सिम नहीं है, तो यहाँ पे वाईफाई में जाके और आपको अपना नेटवर्क को कनेक्ट कर लेना जो भी आपका वाईफाई हो। तो मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। वाईफाई में कनेक्ट करने के बाद आपको बैक आ जाना है, फिर यहाँ एक्टिवेट this device में जाना है। उसके बाद आप यहाँ पे अपना पासवर्ड आपको डालना है। अगर आप सही पासवर्ड डालिएगा तो ये खुल जाएगा, लेकिन अभी क्या है कि आप पासवर्ड भुला चुके हैं तो ये ओपन नहीं हो रहा है या जो भी है कुडंट वेरीफाई लिख रहा है। इसके लिए आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो, पता नहीं आपको नहीं दिख रहा, मैं दिखाता हूँ जूम करके, ये जो लास्ट ये मोबाइल नंबर है आपके पास होना चाहिए, क्योंकि पासवर्ड रीसेट करने के लिए आपको इस पर ओ टी पी चाहिए। अगर ये नहीं मिलेगा तो आप अनलॉक नहीं कर पाइएगा। तो हम लोग पहले वो मोबाइल मेरे पास है अभी वो सिम, तो उसके लिए यहाँ पे आपको जाना है आई मी कॉम। उसके बाद ये फर्स्ट वेबसाइट में आपको चल जाना है और यहाँ पे आपको साइन इन, साइन इन पे, साइन इन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको डालना है। मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर आप जैसे डालिएगा उसके बाद आपको ऑप्शन देगा कि आप किस थ्रू वेरीफाई करना चाहते हैं, ईमेल आईडी के थ्रू या फिर फ़ोन नंबर के थ्रू। तो आपको दोनों में से मैं कोई एक आपको चूज कर लेना है जो भी आपको प्रीफर लगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं आप इसको व्हाट्सअप में भी ओटीपी रिसीव कर सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि मेरे हमारे लोग के मोबाइल में रिचार्ज नहीं होता है, जिसके कारण इनकमिंग बंद हो जाती है। तो उस केस में आप ये व्हाट्सअप सेलेक्ट कर सकते हैं और नहीं तो फिर ये एसएमएस। तो अभी मैं एसएमएस करता हूँ। यहाँ करने के बाद आपको यहाँ पे एसएमएस कोड जो आएगा वो डाल देना है। तो मैं डाल लेता हूँ उसको और मैं अपना पासवर्ड चेंज कर लेता हूँ। तो मैंने फाइनली पासवर्ड चेंज कर लिया है। अब आप दो तरीकों से इसको अनलॉक कर सकते हैं। अगर आप पासवर्ड चेंज करके यहाँ पे अगर लॉगिन कर चुके हैं तो यहाँ पे आप एक्टिवेट दबा के जो पासवर्ड अभी यहाँ पे बनाया है उसको डालकर सिंपली एक्टिवेट दबा देना, उससे भी आपका डिवाइस अनलॉक हो जाएगा। और फिर अगर ये आप नहीं करना चाहते तो एक और ऑप्शन है, यहाँ पे आपको फाइंड my device में जाना है। उसके बाद नीचे में आप यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे में यहाँ पे आपका, अभी मेरा कैमरा नहीं हो रहा है इसलिए मैं दिखाता हूँ आपको।
ये कैप्चर नहीं कर पा रहा है। अब देख सकते हैं यहाँ पे आपको नीचे में फ़ोन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। पहले यहाँ पे जाना है, यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे turn off find my device करना है और यहाँ पे ओके दबा देना है और कुछ देर वेट करना है। आप देख सकते हैं कि आपका <clears throat> यहाँ से आपका डिवाइस हट चुका है। एक बार आप डिवाइस को रिबूट कर लें। अगर यहाँ पे आपको रिबूट का ऑप्शन नहीं दे रहा है तो आप इसके जो तीनों बटन होते हैं, वॉल्यूम डाउन अप और ये तीनों दबाए रखें, ये ऑटोमेटिकली अपने आप रिबूट हो जाएगा। आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये रिबूट हो जाएगा अभी। देख सकते हैं ये पूरा पूरे रिबूट हो गया है। अब कुछ देर में आपका डिवाइस चालू हो जाएगा तुरंत। आपको यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करना है। <clears throat> ये अभी तक यहाँ से नहीं हटा, पता नहीं क्यों। देख सकते हैं वो अनलॉक हो चुका है। <clears throat> देख चुके हैं आप आगे बढ़ चुके हैं। मतलब आप पासवर्ड डाल के भी अनलॉक कर सकते हैं, जो डिवाइस इस डिवाइस में मैंने बताया वैसे करके भी आप आगे बढ़ सकते हैं। तो इस तरह से इस पर अगर एफ आर पी लॉक हो तो उसको आप अनलॉक कर सकते हैं पासवर्ड चेंज करके। तो इस वीडियो में इतना ही था। और आप अगर चैनल में नहीं है तो इस चैनल को Subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और हमें ग्रो करने में हेल्प करें, हमारी Support करें, ताकि हम अच्छे से अच्छे वीडियो आप तक ला सकें और आपके जो भी प्रॉब्लम रहती है, क्वेरी रहता है, उसको ठीक कर सकें। और अगर आपको कोई <clears throat> प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं ताकि उस पर हम लोग वीडियो बना सकें। इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हम लोग आशा करते हैं कि आपका हेल्प कर पाए होंगे। आप देख सकते हैं ये मोबाइल पूरी तरीके से मतलब कि ऑन हो चुका है। आप वहाँ पे पासवर्ड डाल के भी कर सकते थे, लेकिन जो मैंने तरीका बताया उससे भी कर सकते थे। बहुत बार क्या होता है कि पासवर्ड चेंज करने के लिए आता नहीं है तो हम लोग को दूसरे से करवाना पड़ता है, तो उस कंडीशन में वो वहीं से कर देगा तो आपका चेंज हो जाएगा। चलिए तो इस वीडियो को अब यहीं पे ख़त्म करते हैं।